नमस्कार दोस्तों, हमारे विशेष कार्यक्रम में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, हम अपनी आज़ादी का पिचहत्तरवां वर्ष आज़ादी का अमृत महोत्सव के रूप में मना रहे हैं। इन पिचहत्तर वर्षों में हमारे देश ने बहुत तरक्की की है, जिसके फलस्वरूप हमारा देश विश्व के अन्य राष्ट्रों में अग्रिम पंक्ति में खड़ा है। लेकिन अभी भी बहुत सारे काम बाकी है। गरीबी, अज्ञानता और भूखमरी अभी भी हमारे देश से पूरी तरह मिटी नहीं है। हमारी आज की चुनौतियाँ और आज़ादी के बाद से लगातार हमारी प्रगति हमें निरंतर आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करती है। इसी के चलते हमारे माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने आने वाले 25 वर्षों को अमृतकाल का नाम दिया है। आने वाले अमृतकाल में हमारा देश भारत अपने हर क्षेत्र में नए कीर्तिमान स्थापित करेगा। लेकिन ये कीर्तिमान तभी स्थापित हो सकते हैं जब हमारे देश की शिक्षा नीति बेहतर हो, शिक्षा में बदलाव हो सके। शिक्षा के चलते ही skill India, make in India और डिजिटल इंडिया जैसे जो हमारे कार्यक्रम हैं, जो हमारे अभियान हैं, ये सफल हो सकते हैं। अब हमारे देश की शिक्षा नीति में किस तरह के बदलाव हो, हम कैसे इन अभियानों को सफल बना सकते हैं, इन सब के बारे में बातचीत करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं Indian Institute of Management Rohtak से प्रोफेसर धीरज शर्मा जी। नमस्कार सर, हमारे कार्यक्रम में आपका स्वागत है।
नमस्कार।
सर, जब बात आती है एजुकेशन की, आज टेक्नोलॉजी का ज़माना है और भारत सरकार की अगर हम बात करें तो टेक्निकल एजुकेशन पर सरकार का विशेष ध्यान है, विशेष स्ट्रेस है। इन सब के बीच में जब हम बात करते हैं ह्यूमैनिटीज़ से जुड़ी हुई एजुकेशन, जिसे हम आर्ट्स या लिबरल आर्ट्स भी कहते हैं, जो किसी भी व्यक्ति के संपूर्ण विकास में महत्वपूर्ण रोल प्ले करती है, आपको नहीं लगता कि वो कहीं ना कहीं पीछे छूट रही है?
देखिए, तकनीकी ज्ञान या तकनीकी प्रशिक्षण बहुत ही आवश्यक है, परंतु आज भी भारत देश में ऐसे बहुत सी संस्थाएँ हैं जहाँ पर आर्ट्स जिसे हम कहते हैं, कला, इनके ऊपर बहुत अच्छा शोध हो रहा है, इसके ऊपर बहुत अच्छा काम हो रहा है, बहुत अच्छा शिक्षण और प्रशिक्षण हो रहा है।
जी।
तो आ, मुझे तो ऐसा लगता है कि पिछले दस वर्षों में जो आर्ट्स या कला का क्षेत्र है, जिसमें कि हम विभिन्न विभिन्न जो डिसिप्लिन हैं, चाहे वो आप फिलॉसफी लें या सोशियोलॉजी लें, इसका दोबारा से एक बार ये दोबारा प्रोमिनेंस में आए हैं, दोबारा उभर के आए हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग इसको अभी इसमें पढ़ाई करना चाहते हैं। और भारत देश में अब ऐसे ऐसे रास्ते हैं, ऐसी जगहें हैं जहाँ पर इन के परिशिक्षित, इन इन इसमें शिक्षित लोग, इन उनके लिए स्थान है, उनके लिए अपनी जीविका कमाने का रास्ता है।
जी।
तो मुझे तो थोड़ा उल्टा लग रहा है कि मुझे लगता है कि आर्ट्स की कमबैक हुई है पिछले दस साल में। Arts has made a comeback. I think पहले अगर हम नाइन्टीज़ में देखें, एटीज़ में देखें तो एक इंजीनियरिंग का एक एक हमारा एक बूम आया था।
बूम आया था पूरा।
2000 तक हमारे देश में विभिन्न विभिन्न जगहों पर आ, हर जगह पर इंजीनियरिंग कॉलेजेस खुल गए। अब मेरे ख्याल से भारत देश में जो है वो जो जिसे हम कहेंगे centres of excellence, institutions of eminence, उनको आइडेंटिफाई करके उनको उनको पकड़कर उनको चिन्हित करके उनको बनाया जा रहा है और उनको नर्चर किया जा रहा है, उनका संचार किया जा रहा है और ये एक अच्छा कार्यक्रम है सरकार का।
प्रोफेसर साहब, आपने बात की, सर आपने कहा कि फिलॉसफी की आपने बात की, कुछ सब्जेक्ट्स की आपने बात की जो आर्ट्स से रिलेटेड है। टेक्नोलॉजी में हम जी रहे हैं, टेक्नोलॉजी का ज़माना है, ऐसे में data science, artificial intelligence, cyber security जैसे नए सब्जेक्ट निकल कर सामने आ रहे हैं। हम सब की लाइफ, हम सब और हमारे देश की इकोनॉमी की जब बात आती है स्पेशली, तो सब कुछ टेक्नोलॉजी से जुड़ा हुआ है, इंटरनेट से जुड़ा हुआ है, लेकिन इन सबको मैनेज करने की भी ज़रूरत है। और जब बात आती है मैनेजमेंट की, तो आपको क्या लगता है कि मैनेजमेंट की डेवलपमेंट के लिए और लोगों में नए ऐसे कौन से स्किल जो हैं वो सेट करने चाहिए जो इस टेक्नोलॉजिकली टेक्निकल ड्रिवन जो इकोनॉमी है उसको सार्थक बना सके?
जी। आ, आपने तीन चार चीज़ों का ज़िक्र किया। मैनेजमेंट तो आ, मेरे ख्याल से हर फील्ड में उसकी आवश्यकता है, चाहे वो गवर्नेंस हो, चाहे वो पब्लिक पॉलिसी हो, चाहे कि कॉरपोरेट को रन करना हो, हर जगह पर मैनेजमेंट का, प्रबंधन का या प्रबंध का आ, आ, वो लाजमी है कि आपको होना ज़रूरी है। टेक्नोलॉजी जो है आ, वो एक सपोर्ट मैकेनिज्म है। Artificial intelligence is artificial by its very definition. It's artificial intelligence. Human intelligence uh, is always going to be far superior compared to artificial intelligence.
Because artificial intelligence is an aid to human decision making. At the end of the day the permutation and combination जो लगेंगे उसमें आपको आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की एक इनपुट लेनी पड़ेगी। तो मुझे ऐसा लगता है कि हम हमारे भारतीय प्रबंध संस्थानों में और भारतीय प्रबंध संस्थान रोहतक में पर्टिकुलरली हम लोग ये एम्फेसाइज करते हैं कि जो बच्चे they develop a combination of analysis and articulation.
जी।
आजकल ये ज़माना है कि आपके पास उतना समय नहीं है व्याख्यान के लिए।
हम्म, हम्म।
आपको व्याख्यान के लिए अगर आप अगर टेलीविज़न चैनल को ही ले लें तो यूक्रेन और रूस के जो संबंध के ऊपर जो Anchor हैं वो कहते हैं कि मुझे 30 सेकंड में आप संक्षिप्त रूप से बताइए कि क्या होने वाला है, which means there is a requirement for very superior, बड़ी high level articulation and there is a requirement for a very high level analysis. हमारे संस्थानों में हम ये स्किल्स, ये एजुकेशन, ये क्वालिटीज़ पैदा करने का प्रयास करते हैं कि बच्चे बहुत ही अच्छे चीज़ों से अच्छे तरीके से एनालाइज करें चीज़ों को और उसको बहुत ही अच्छे तरीके से बता पाएँ ताकि उसके ऊपर इम्प्लीमेंटेशन हो पाए, एग्जीक्यूशन हो पाए।
जी। हम्म। प्रोफेसर साहब, आपने बात की I am Rohtak की।
जी।
बात आती है जब बच्चों की पढ़ाई की, तो बच्चों की पढ़ाई पे उनके माता-पिता से लेके उनके टीचर्स और सरकार भी विशेष रूप से ध्यान दे रही है। लेकिन जब हम बात करते हैं उनको एजुकेशन देने वाले टीचर्स की, तो जो टीचर्स हैं उनके स्किल अपडेशन के लिए आपका संस्थान क्या कदम उठा रहा है और सरकार को क्या कदम उठाने चाहिए, हम आपसे जानना चाहेंगे।
देखिए, हमारे सिस्टम में तो हर साल हम लोग you know जो जो प्रमुख, जो बहुत ही विश्व में मतलब जो टॉप नॉच जो जो प्रोफेसर्स हैं, हम उनको इनवाइट करने का प्रयास करते हैं। भारत देश से भी जो बेस्ट ऑफ the best, वो क्लास हमारे यहाँ आके जब पढ़ाते हैं, हमारी फैकल्टी उन क्लास में बैठ के ये सीखने का प्रयास करती है कि पढ़ाया कैसे जाता है। आजकल जो ज़माना है जिसमें कि सर्च इंजन्स अवेलेबल हैं, आपको किसी भी चीज़ के बारे में अगर इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप इंफॉर्मेशन 10 सेकंड में इंफॉर्मेशन निकाल सकते हैं। तो जो प्राध्यापक का, प्रोफेसर का, प्रोफेसर का मतलब टीचर नहीं है। Professors don't teach, professors profess. They are suppose to be taking giving a perspective. उनको एक चीज़ के ऊपर पोजीशन लेकर उसके ऊपर लोगों को ज्ञान देना है। तो हमारे यहाँ पर हमारे जो प्रोफेसर्स को केस मेथड हम लोग यूज़ करते हैं। केस, एक बच्चा जो हमारे यहाँ पर एडमिट होता है एमबीए प्रोग्राम में, वो दो साल में तकरीबन तकरीबन मेरे ख्याल से 400 साढ़े चार सौ केसेस विभिन्न विभिन्न स्थितियों से उसको उसमें डिसीजन लेना है। तो हमारे हमने अडॉप्ट किया है ये सिस्टम, पहले से आईएम सिस्टम में एक ये ये पेडागॉजी है। तो हमारे जो जो प्रशिक्षक हैं, हमारे जो प्राध्यापक हैं, हमारे जो जिसे आप टीचर्स कहेंगे या हम उनको प्रोफेसर कहेंगे, वो इसमें शिक्षित हैं। उनको ये बताना है कि availability of information is not the answer. Availability of information तो है, it is how to take decision. एक निर्णय कैसे लेना है, जबकि आपके पास डेटा कभी भी कंप्लीट डेटा तो कभी नहीं होगा, आपके पास अनलिमिटेड टाइम कभी नहीं होगा, आपके पास अनलिमिटेड रिसोर्सेज कभी नहीं होंगे।
जी।
तो optimization, optimal resources, optimal time and with optimal data कैसे एक मोस्ट ऑप्टिमल डिसीजन लिया जा सकता है जिससे हम प्रगति कर पाएं, ये हमारी अप्रोच रहती है। और यही हमारे प्राध्यापक हैं, उसके ऊपर ट्रेनिंग लेते हैं, वो केसेस के ज़रिए इन सब चीज़ों को बताते हैं। केस मेथड के ऊपर हमारे यहाँ पर बाकायदा उनको बताया जाता है कि कैसे केस मेथड पढ़ाया जाता है, किस तरह से स्टूडेंट ड्रिवन, एक डिस्कशन ड्रिवन, एक सब्जेक्ट मैटर ड्रिवन, एक सिचुएशन ड्रिवन लर्निंग उसमें पैदा की जाए, वो बच्चे हमारे यहाँ से सीख के जाते हैं।
हम्म। तो सर, जैसे आपके यहाँ सिखाया जाता है, जो किया जाता है, क्या आपको लगता है कि देश के जो विभिन्न दूसरे संस्थान हैं वहाँ पर अध्यापकों की, प्रोफेसर्स को भी ऐसे ही स्किल जो है उनके डेवलप किए जाए ताकि बच्चों का जो एक भविष्य है, एक निर्णय लेने की क्षमता की आपने बात की, कि वो उन्हें भी अच्छा और आगे बढ़ा सके?
अब कोरोना काल में एक बहुत ही अच्छी बात हुई कि बच्चों की जब ऑनलाइन क्लासेस हुई, उन ऑनलाइन क्लासेस के माध्यम से जो माता-पिता हैं वो ये देख पाए कि स्कूल में होता क्या है।
हम्म,
मैं स्कूली शिक्षा के बारे में बात कर रहा हूँ, कॉलेजी शिक्षा के बारे में भी बात कर सकता हूँ।
हम्म, हम्म,
उनको ये देखा कि क्लासरूम में क्या होता है। मेरे ख्याल से जो प्रोफेसर्स हैं, जो लेक्चरर्स हैं, जो टीचर्स हैं, उनके लिए बड़ा टेस्टिंग टाइम था। मेरे ख्याल से अगर हम उसको पॉजिटिवली लें तो ये उनके लिए एक अपॉर्चुनिटी थी कि वो अपने आप को डेवलप कर पाएँ, क्योंकि जो दिखा वो इतना अच्छा नहीं दिखा।
हम्म, डेवलप कर सके।
तो फिर शिक्षक का क्या रोल है, ये रोल डिफाइन करना जो है, ये मेरे ख्याल से बाकी इंस्टीट्यूशंस को सीखना चाहिए, हमारी इंस्टीट्यूशन को भी सीखना चाहिए कि शिक्षक का रोल जो अवेलेबल इंफॉर्मेशन है उसको देना नहीं है। जो आजकल जो सबसे ज़्यादा जो ज़रूरत है वो ये है कि एक पर्सपेक्टिव फॉर्मेशन की, इंफॉर्मेशन राइट में है, इंफॉर्मेशन लेफ्ट में है, क्या सही है, और वो प्रोफेसर को खुद को तैयार करना पड़ेगा। अब जैसे कि मैं आपको एक उदाहरण दूं, जैसे कि हमने अभी बात की कि रूस और यूक्रेन का युद्ध हो रहा है, उसमें आपको छह जो अवेलेबल वेबसाइट्स के ऊपर इंफॉर्मेशन मिलेगी रशिया के प्रो, छह में अमेरिका के प्रो, क्या सही है, क्या गलत है, क्या डायमेंशन है, ये आप एक पढ़ने वाले को डिसाइड करना है। प्राध्यापक का रोल क्या है? प्राध्यापक का रोल ये है कि वो इसके ऊपर एक आ, एक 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 डिस्कशन करवाए और एक पर्सपेक्टिव दे, लार्जर ग्लोबल पर्सपेक्टिव, जिसमें कि वो ऐसी ऐसी चीज़ों को चिन्हित करे, ऐसी ऐसी चीज़ों को उभार के लेके आए जो कि उस टेक्स्ट में अवेलेबल नहीं है, उसकी इंटरप्रिटेशन, उसके कॉन्सिक्वेंसेस, इन सब चीज़ों के ऊपर मेरे ख्याल से अगर अध्यापकों की ट्रेनिंग हो तो आजकल वही आवश्यकता है कि ये नहीं कि क्या पढ़ाना है, कैसे पढ़ाना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट हो गया है।
जी सर, मल्टी डिसिप्लिनरी एजुकेशन का ज़माना है, आपका जो इंस्टीट्यूट है आईआईएम रोहतक, कैसे नए सब्जेक्ट्स कौन-कौन से लेकर आ रहा है और क्या-क्या कदम इस दिशा में उठा रहा है?
जी। आईआईएम रोहतक में, आईआईएम रोहतक आपको ये जानकर गर्व होगा, आज भारत के मेरे ख्याल से पहले या दूसरे नंबर पे नंबर ऑफ स्टूडेंट्स में, we are the largest IIM in the country in terms of number of programs also. हमने सबसे पहला स्टेप यहाँ पर लिया था कि नया प्रोग्राम वो है हमारा post graduate diploma in sports management. ये हरियाणा जो है ये स्पोर्ट्स की भूमि है।
जी।
पहला आईआईएम बना है जो कि पिछले चार साल से एक post graduate programme sports management में रन कर रहा है। आपको जानकर ये बहुत अच्छा लगेगा कि उस देश में इस प्रोग्राम में मेरे ख्याल से तकरीबन 12 से 15 देशों के प्रोफेसर आकर क्लासेस पढ़ा रहे हैं ऑन सब्जेक्ट्स जिसकी हमारे यहाँ पर इतनी आ, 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 वो हमारे यहाँ पर इतना शोध नहीं हो रहा है, इतनी एक्सपर्टीज नहीं है, वो आ रहे हैं। बहुत ही अच्छा प्रोग्राम है। दूसरा, हमने एक बीबीए एमबीए प्रोग्राम लॉन्च, पहला आईआईएम है जिसमें बीबीए प्लस एमबीए एक कोर्स लॉन्च हुआ है, पिछले चार साल से चल रहा है। आपको जानकर ये गर्व होगा कि उस प्रोग्राम में चौदह पंद्रह हज़ार एप्लीकेंट होते हैं और हमारे पास डेढ़ सौ सीट होती है। तीसरा हमने प्रोग्राम जो कि विभिन्न तरह का प्रोग्राम, हम पहले आईआईएम बने हैं जहां पर बीबीए एलएलबी प्रोग्राम हमने पिछले साल ही शुरू किया है। बीबीए एलएलबी प्रोग्राम में हमने ये आइडेंटिफाई किया कि भारत देश में corporate law, arbitration, intellectual property, international law के ऊपर एक एक जगह है जिसमें कि हम लोग कंट्रीब्यूशन कर सकते हैं। एक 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 ऐसा एक disciplinary contribution, academic contribution, training contribution कर सकते हैं। ये प्रोग्राम हमने लॉन्च किया है।
सर, हर एक इंस्टीट्यूट जो होता है उसके कुछ रिसर्च प्रोग्राम्स होते हैं। जब आपके संस्थान की हम बात करें तो आपके संस्थान में नेशनल और इंटरनेशनल लेवल की जब बात आती है कि वहाँ के इंस्टीट्यूट्स के मिल के साथ मिलकर आईआईएम रोहतक किस तरीके के रिसर्च प्रोग्राम जो है वो शुरू कर चुका है या शुरू करने वाला है जो भारत के लिए बहुत अच्छे होंगे।
आ, हम लोग आ, बहुत सारे रिसर्च प्रोग्राम्स चलाते हैं।
पर्टिकुलरली हमारा मैनेजमेंट डोमेन के अंदर अभी हमारे दो या तीन ऐसे शोध पत्र पेपर्स जो हैं जिसको डब्ल्यू एच ओ ने रिकग्नाइज़ किया है।
जी।
कोरोना काल में हमने एग्रीकल्चर प्रोक्योरमेंट के ऊपर हमने जो काम किया उसको डब्ल्यू एच ओ ने रिकग्नाइज़ किया है। जो जो जिसे हम कहते हैं कि सबसे डर्टी वर्क उसको बोला जाता है कि अस्पतालों में जो लोग सबसे जो मतलब डिफ़िकल्ट काम सफाई, और वो भी ऐसी चीज़ों की सफाई जो कि मतलब उससे डिजीज़ भी फैल सकता है, उन वर्कर्स के ऊपर हमने जो शोध पत्र लिखा है उसको भी डब्ल्यू एच ओ ने रिकग्नाइज़ किया है।
जी।
इसके अलावा स्ट्रेटजिक अफेयर्स में हम लोग पत्र, हमने शोध पत्र प्रेजेंट किए जो इंटरनेशनल लेवल के ऊपर, वो चाहे अफगानिस्तान हो, सेंट्रल एशिया हो, आ, उसके बाद मिडल ईस्ट हो, इसके ऊपर हमारे अपने सार्क कंट्रीज़ में, बांग्लादेश के ऊपर, पाकिस्तान के ऊपर हमने ऐसे कई शोध पत्र लिखे हैं और आगे भी हमारी उम्मीद है कि हमारे प्रोफेसर्स इसके ऊपर इंटरनेशनल, आपने सवाल इंटरनेशनल को पूछा तो इसके ऊपर हम काम कर रहे हैं।
हम्म हम्म। जी। जी सर, अब थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे, हम आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे कि एजुकेशन के साथ साथ स्टूडेंट्स को चाहिए प्लेसमेंट।
जी।
अब हर एक पर जो हम क्षेत्र देखते हैं, जैसे हम हरियाणा को लें तो हरियाणा की इंडस्ट्री को देखते हुए I am Rohtak ऐसे क्या कदम उठा रहा है कि बच्चों को प्लेसमेंट भी मिले, बच्चों को अच्छी एजुकेशन भी मिले?
आ, हमारा आ, हमारा करिकुलम इतना अच्छा है, हमारे बच्चे इतने मेहनती हैं, हमारे जो प्राध्यापक इतने निपुण हैं कि हमारे यहाँ प्लेसमेंट ऑटोमेटिकली होता है। We are not a placement agency, we are an educational institution. Placement इसलिए होती है क्योंकि ये सब चीज़ें अच्छी हैं, बच्चे अच्छे हैं, बहुत मेहनत करते हैं, प्राध्यापक बहुत निपुण हैं और हमारा जो करिकुलम है बहुत अच्छा है। अब अगर आपका विशेष जो सवाल है कि बच्चों को हम हरियाणा में कैसे, मतलब हरियाणा की प्रगति, तो हमारे बच्चे तो बहुत सारे प्रोजेक्ट करते हैं इंडस्ट्री के लिए। अभी as we speak skill gap के ऊपर हम लोग स्टडी कर रहे हैं, जो हरियाणा के विभिन्न विभागों के जो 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 उसमें कार्यशील हैं लोग, जो उसमें जो काम कर रहे हैं एम्प्लॉयज़ हैं, उनके ऊपर हम लोग, उनकी ट्रेनिंग के ऊपर हम लोग काम करते हैं। मिनिस्ट्री ऑफ कंज्यूमर अफेयर्स की जो पीडीएस स्कीम है उसके ऊपर हमने बहुत काम किया है। आ, पुलिस जो सर्विसेज हैं उसके ऊपर कैसे मतलब इम्प्रूवमेंट हो सकती है, उनकी सर्विस क्वालिटी कैसे इम्प्रूव हो सकती है, आ, उसके ऊपर हमने काम किया है। जेलों के ऊपर अभी हम पहले काम, हमने विभिन्न विभिन्न जेलों को, तिहाड़ जेल हो, गुजरात जेल हो, जिनके ऊपर हमने काम किया, और अभी हम हरियाणा में भी हम चाहते हैं कि हम कैसे जेल से लोग जो निकल रहे हैं उनमें व्यवसाय की स्किल उनको कैसे दिया जाए और आगे वो कैसे एम्प्लॉयबल हों और एक रिहेबिलिटेशन के इसके ऊपर हम काम करें। उसके अलावा एनसीआर जो अगर हम माने, एनसीआर तकरीबन 400 बिलियन डॉलर का जीडीपी है जी, तो ये बहुत बड़ा जीडीपी है।
जी।
अगर आप इसको रेफरेंस पॉइंट में रखें तो 400 बिलियन डॉलर का मतलब है कि ऑलमोस्ट डबल पाकिस्तान। पाकिस्तान का जो पूरा जीडीपी है वो हमारे एनसीआर के जीडीपी के आ, से आधा है, तो हमारा डबल जीडीपी है जिस एनसीआर। तो इस एरिया में हमारे बच्चे इंटर्नशिप्स करते हैं, हमारे बच्चे जो है एफएमसीजी में, कंसल्टिंग में, फिनटेक में, लॉजिस्टिक्स में, मार्केटिंग में, उसके बाद अकाउंट्स में, operations management, supply chain management, sustainability में ये बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और हम लोग कंट्रीब्यूट कर रहे हैं टू the industry.
Sir, जब बात हो रही है आईआईएम रोहतक की, आने वाले पाँच वर्षों की अगर हम बात करें तो आपका विज़न क्या है, कहाँ देखना चाहेंगे आप आईआईएम रोहतक को?
मेरे ख्याल से जी हम आईआईएम रोहतक को एक आ, ऐसा संस्थान बनाना चाहते हैं जो कि अपनी कंट्रीब्यूशन करे देश के लिए और सोसाइटी के लिए। वो कैसे होगा? We want to provide maximum opportunity to eligible people to get management education, top notch management education. इसलिए हम एक्सपैंड कर रहे हैं। गुड़गांव में हमारा एक और कैंपस बन रहा है। हम चाहते हैं कि नॉन रेजिडेंशियल एजुकेशन में भी आ जाएं। अभी तो रेजिडेंशियल है हमारे यहाँ पे तकरीबन 1500-1600 बच्चा अप्रॉक्सीमेटली लॉन्ग ड्यूरेशन प्रोग्राम्स में 1500 के करीब बच्चा अवेलेबल है। जैसे ही हम गुड़गांव में आएंगे, क्योंकि वो अवेलेबल एरिया हमें रेजिडेंशियल बनाने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि जो एनवायरनमेंट है वहाँ पर उसमें बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ हैं, लोग बाहर भी रह सकते हैं, तो हम क्विकली ग्रो कर सकते हैं। आपको ये जानकर अच्छा लगेगा कि एनसीआर में लाखों बच्चे हर साल बारहवीं कक्षा पास करने के बाद अच्छी जगह पे पढ़ना चाहते हैं। अपॉर्चुनिटीज़ कम है, अच्छे कॉलेजेस की संख्या कम है, तो हम एक अपॉर्चुनिटी वो प्रोवाइड करें। तो अगर आपने सवाल पूछा कि पाँच साल बाद we want to be the largest management और I would say national institute of national importance, INI है हम, आईआईएम एक्ट के अंदर हम लोग इंस्टीट्यूशन ऑफ नेशनल इंपॉर्टेंस हैं। हम लार्जेस्ट आईएनआई बनना चाहते हैं नंबर ऑफ स्टूडेंट्स में। नंबर दो, हम पब्लिक पॉलिसी स्फीयर में, स्ट्रेटजिक अफेयर्स में दुनिया में अपने आप को एक टॉप नॉच थिंक टैंक की तरह से एस्टैब्लिश करना चाहते हैं, जहां पर जो शोध निकले उसको दुनिया भर में लोग उसको उसकी उसको सराहें और उस शोध को इम्प्लीमेंट करके कुछ चेंजेस आएं जिसकी वजह से जो लोएस्ट पॉसिबल डिनोमिनेटर, जो lowest possible citizen of our country उसका बेनिफिट ले पाए। हम चाहते हैं कि हर बच्चे के पास एक ऐसी स्किल हो जो यहाँ से निकल रहा हो, जो हमारी कोशिश है। तो IIM Rohtak five years down the line will be the analytical arm of our country. जो एनालिसिस का काम होगा डेटा एनालिसिस जो भी काम होगा उसके लिए हम अवेलेबल होना चाहते हैं और हम एक सपोर्ट की तरह भारत देश के लिए as an institutional support for analysis हम अवेलेबल होना चाहते हैं। ये मेरा स्वप्न है।
जी, हम आपको शुभकामनाएं देंगे कि आपका जो ये सपना है ये ज़रूर पूरा हो। सर, हम अपनी आज़ादी का पिचहत्तरवां अमृत महोत्सव मना रहे हैं।
जी।
सरकार ने इस उपलक्ष्य में Har Ghar Tirnga अभियान चलाया है।
जी।
आपका संस्थान, आप उस अभियान को सार्थक बनाने के लिए क्या कदम उठा रहे हैं?
देखिए, मैं तो Har Ghar Tirnga को आ, आ, उसका मूल तत्व मैं पहचानना चाहता हूँ। और मूल तत्व क्या है? मूल तत्व ये है कि मेरा एक शोध पत्र है, ये आज से सात आठ साल पहले मैंने लिखा था, पिछले साल उसके ऊपर किताब भी आ गई है, कि हमारे यहाँ मीडिया में, पर्टिकुलरली फिल्मों में आ, हमारा तिरंगा कहाँ दिखाई देता है। तो अगर आप एक हॉलीवुड फिल्म को पकड़ें और बॉलीवुड फिल्मों को पकड़ें, हमने अध्ययन किया हुआ है, हज़ारों फिल्मों का अध्ययन के बाद डेटा के मेरी किताब में है ये सब। भारत देश में सिर्फ 12% फिल्मों में झंडा दिखाई देता है, कहीं बैकड्रॉप में या मेन सीन में कहीं पे झंडा। वेयर एज जो हॉलीवुड की फिल्मों हैं उनमें तकरीबन अस्सी अस्सी प्रतिशत फिल्मों में आपको कहीं ना कहीं झंडा नजर आ जाएगा, नियरली एट्टी परसेंट। तो हमारे जो माननीय प्रधानमंत्री जी ने ये Har Ghar Tirnga के बारे में जो कहा है, इसका उपलक्ष्य ये है कि हम लोग रिकग्नाइज करें।
हम्म, हम्म।
तिरंगा हमारी सोशल आइडेंटिटी का हिस्सा है। ये हमारी जो आइडेंटिटी है उसका बड़ा इंपॉर्टेंट सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन है। हम इसे कैसे करेंगे? पंद्रह अगस्त को एक हमारा फंक्शन भी होगा, उसमें हम कोशिश करेंगे कि बच्चों को उसके ऊपर डिबेट कराया जाए, डिबेट्स कराए जाएं, जिससे कि कुछ शोध निकल के आए कि कैसे हमारे देश की आ, ये जो तिरंगा है हमारा part of our social identity है और ये कैसे हमारा बाइंडिंग फैक्टर है, ये हम सबको बाइंड कर रहा है। उसके अलावा हम कोशिश कर रहे हैं कि पंद्रह अगस्त को सारे बच्चे एक बार हाईवे के ऊपर भी या सड़क के ऊपर जाकर एक थोड़ा सा मार्च करें, ताकि यहाँ से आती जाती गाड़ियाँ हैं वो हमें देखें, उनको प्रोत्साहन मिले कि हमारे जो बच्चे हैं, हमारे आईआईएम के बच्चे हैं, वो कितना गर्व महसूस कर रहे हैं हमारे पचहत्तरवें आज़ादी के दिन को, और उसमें हर्षोल्लास है और ये हर्षोल्लास जो है वो बटेगा लोगों में तो लोगों में और खुशी होगी।
आज़ादी के दिन को।
ये हमारा अभी तक तो ये विचार है। परंतु अगर मैं इसको फर्दर अगर इसमें एडिशन हम कुछ करना चाहें तो मेरे ख्याल से भारत देश में हम लोग तकरीबन हमने बहुत साल, बहुत सदियां गुलामी भुगती है। हम आज़ाद हुए, हम आज़ाद हुए, क्या हम मानसिक रूप से आज़ाद हुए? ये भी एक प्रश्न है।
मुझे ये गर्व है कि पिछले कुछ सालों में हमने एक चीज़ देखी है कि एक कॉमन भारतीय सिटीजन, भारतीय नागरिक, उसकी जो सेल्फ एस्टीम है वो ऊपर बढ़ी है। और मेरे ख्याल से Har Ghar Tirnga उस सेल्फ एस्टीम में एक कंट्रीब्यूशन कर रहा है। हमें गर्व होना चाहिए, ऐसी धरती, मैं 40 से ज़्यादा देश जा चुका हूँ, ऐसी धरती, ऐसा एनवायरनमेंट, ऐसे लोग जिनके अंदर कंपैशन है, जो प्लूरैलिटी के ऊपर विश्वास रखते हैं, अपने आप को ही अच्छा नहीं कहते, वो कहते सब अच्छे हैं, हम भी अच्छे हैं, सब भी अच्छे हैं। They believe in accommodation, they believe in adjustment, they believe in sharing. ये इस देश के मूल तत्व हैं और इनको उभार कर वेरियस प्रोग्राम्स पिछले कुछ सालों में हमारे जो लोग हैं जिनके अंदर हीन भावना थी, जिनको लगता था कि हम विदेशी देशों से, जो बाहरी देश हैं और उनसे हम नीचे हैं, वो अब जो हीनता की भावना है वो हमने, हमने, हमें कम होती जा रही है। हम गर्व से अपना झंडा उठा रहे हैं, हम गर्व से ये कहते हैं हम भारतीय हैं, हम गर्व से ये कहते हैं कि हमारी जो संस्कृति है वो हजारों साल पुरानी है, हम गर्व से ये कहते हैं कि इस देश में रामायण, महाभारत, कितने लोगों को ये मालूम है कि महाभारत 10 लाख श्लोक, आप सोचिए, it is 10 times larger than Odyssey and Iliad, जो कि वेस्टर्न ग्रंथ हैं जिनको वो मानते हैं कि बहुत ही महान ग्रंथ हैं, उसे 10 टाइम्स लॉन्गर। और उस जमाने में कोई वर्ड डॉक्यूमेंट तो था नहीं, उसमें flawless. These are, these are divine happenings which have, जो हमारे देश में हुई हैं। हमें इसे सेलिब्रेट करना है। झंडा एक है, झंडे के अलावा झंडा रिप्रेजेंटेशन है हमारे देश की संस्कृति का, हमारे देश के मूल्यों का और इस महान भूमि का। तो मुझे लगता है कि हम उस दिन ये सब हमारे बच्चे, हमारे जितने भी बच्चे कैंपस में हैं, वो इन सब चीज़ों को सेलिब्रेट करेंगे और हम इसको रिकग्नाइज करेंगे और होपफुली कि बच्चे जो हैं वो भारत देश के लिए उनके अंदर एक, एक विश्वास पैदा होगा कि हमने अपने लिए तो कुछ करना ही है, नौकरी करनी है, माँ बाप के लिए करना है, देश के लिए भी कुछ करना है।
हम्म, हम्म, हम्म। जी, आपने अपना कीमती समय हमें दिया, उसके लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। दोस्तों, हमें हमारे देश के हर एक अभियान को, वो अभियान जो हमारे देश को विश्व पटल पर बहुत आगे लेकर जाएगा, उसे सार्थक बनाना है और ये हम सार्थक बना सकते हैं जब हम सब एक होंगे, हम सब मिलकर उसके लिए प्रयास करेंगे। आज के कार्यक्रम में बस इतना ही। अगले कार्यक्रम में फिर आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।